झारखंड की वो दरिंदी सीमा पात्रा, भाजपा की नेत्री सीमा पात्रा, जो अपने घर पर एक आदिवासी महिला के साथ वो सलूक करती थी जिसको सुन के रोंगटे खड़े हो जाएँ। उसको अपनी पेशाब चटाने तक का काम करती थी कमरे में बंद कर कर, और जिसका पर्दाफाश उसके लड़के ने किया। पहाड़ की बेटी अंकिता भंडारी अपनी आँखों में कुछ सपने लेकर, जीवन में कुछ हासिल करने की उम्मीद को लेकर, एक तरह से फतेह करने के लिए अपने घर पर, घर से निकली थी। मेहनत करके कुछ बनना चाहती थी, कुछ कर दिखाना चाहती थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता के एक बददिमाग लड़के, सत्ता के नशे में चूर एक बददिमाग लड़के को लगा ऐसी बच्चियों से देह व्यापार कराना चाहिए अपने होटल में। और जब उसने देह व्यापार करने से, प्रोस्टिट्यूशन करने से मना किया तो उसको मजबूर किया गया, और जब वो नहीं मानी तो उसकी नहर में ढकेल कर हत्या कर दी गई। पाँच दिन से अंकिता लापता थी। कल वो लड़का अरेस्ट हुआ है, पुलकित आर्य, विनोद आर्य का लड़का, जो पूर्व मंत्री है उत्तराखंड की सरकार में, भाजपा की सरकार में। उनका दूसरा बेटा अंकित आर्य राज्य मंत्री का दर्जा लेके घूम रहा था। ये कैसे वहशी दरिंदे इन्होंने भरे हुए हैं। ये कौन जानवर हैं जिनको लगता है कि एक लड़की की जान की कीमत नहीं है? ये कौन लोग हैं जिनको लगता है कि लड़की जब नौकरी करने घर से निकली है उसको देह व्यापार की तरफ ये ढकेल देंगे? बहुत आक्रोश और जो जनाक्रोश दिखा, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी जागी और कुछ कार्यवाही हुई है। लेकिन मेरा अपना मानना है ये सेलेक्टिव कार्रवाई है। अगर कार्रवाई करनी है तो अपने तमामों एमएलएस, अपने तमामों एमपीज को बर्खास्त करिए और उसके बाद महिला सुरक्षा का, बेटियों के हक का, बेटियों के हुबूब की बात करिएगा। पहला वाकया नहीं है, मेरे ख्याल से यह अंतिम भी नहीं होगा। मैं उत्तर प्रदेश से आती हूं और आपको मैं सिलसिलेवार तरीके से नाम लेकर बता देती हूं भाजपा का असली चाल, चरित्र और चेहरा। <clears throat> पिछले 48 घंटे की कुछ खबरें आपके सामने ला रही हूं। आगरा में भाजपा के विधायक छोटे लाल वर्मा, उनके सुपुत्र श्री लक्ष्मीकांत वर्मा जी पर एक महिला ने शारीरिक शोषण, दुराचार, गर्भपात, मारपीट और जान की धमकी देने का आरोप लगाया है। उसको बर्खास्त क्यों नहीं करते हैं आप? जबलपुर में भाजपा के व्यापारी प्रकोष्ठ के शशिकांत सोनी पर एक महिला को जबरन शारीरिक शोषण किया गया नौकरी देने के छलावे पर। शहडोल मध्य प्रदेश में विजय त्रिपाठी जी 2021 में भाजपा के नेता, जैतपुर में मंडल अध्यक्ष, उनके खिलाफ एग्जैक्टली ये केस, महिला के साथ शारीरिक शोषण, उसका रेप, उसके साथ बलात्कार और उसको किसी ना किसी छलावे में लाकर ऐसा करना। मेघालय के भाजपा के वो वाइस प्रेसिडेंट सभी को याद हैं, बर्नार्ड मराक जी, जो महिलाओं को लेकर ब्रोथल चला रहे थे, प्रोस्टिट्यूशन करा रहे थे, देह का व्यापार कराते थे। कर्नाटक के भाजपा के एमएलए आप सबको याद होंगे और ये इनकी असली सोच दिखाता है। कर्नाटक के भाजपा के वो एमएलए अरविंद लिंबावली जी, जो वीडियो पर एक महिला के साथ बदतमीजी करते हुए दिखे और जब आपके जैसे निडर पत्रकारों ने उनसे उसके बारे में सवाल पूछा तो उस आदमी ने पलट के कहा, क्या मैंने उस महिला का रेप कर दिया है? एक नीति निर्माता को, एक कानून के रखवाले को लगता है कि रेप जैसे पॉकेट मारने जैसी चीज है। ये चुने हुए एमएलए की मैं बात कर रही हूं। नवीन सिंह के एक, इनके बीजेपी ऑफिस बेयरर 25 साल के मीरा रोड पे सेक्सुअली ऑफेंस उसमें पाए गए थे। श्रीकांत देशमुख महाराष्ट्र के शोलापुर में बीजेपी की महिला कार्यकर्ता ने आरोप लगाया था अपने साथ दुष्चार करने का, अपने साथ शारीरिक शोषण करने का, अपने साथ जोर और जबरदस्ती करने का। ये श्रीकांत देशमुख जी शोलापुर के जिला अध्यक्ष थे। और अभी तो मैंने उन्नाव के कुलदीप सेंगर और शाहजहांपुर के स्वामी चिन्मयानंद का नाम नहीं लिया है। अभी तो मैंने सांसद रेखा वर्मा का नाम नहीं लिया है, जिनके लोगों ने लखीमपुर में रितु सिंह का चीरहरण किया था, एक इलेक्टेड जिला पंचायत सदस्य का, क्योंकि वो अपनी मर्जी से वोट देने जा रही थी। और कहां है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी? और वो इस देश से माफी कब मांगेंगे? जब मोदी जी खड़े होकर लाल किले की प्राचीर से बोलते हैं महिलाओं का सम्मान होना चाहिए, तो जब आपके लोग ऐसा काम कर रहे हैं, आप इस देश से माफी कब मांगिएगा? माफी मांगना तो दूर, आपके गृह क्षेत्र में 11 बलात्कारी रिहा होते हैं, आपके मुंह से एक शब्द नहीं फूटता है। और महिला और बाल विकास मंत्रालय की मंत्री अंकिता को भाजपा के एक नेता के लड़के ने पहले देह व्यापार के लिए मजबूर किया और उसके बाद जान से मार डाला। जब यह मामला कल शाम को सामने आ रहा था और इस देश का कलेक्टिव कॉन्शियसनेस ये पूछ रहा था कि हम अपनी बेटियों के साथ कैसे कर सकते हैं, तो स्मृति ईरानी जी अपनी रसोई की तस्वीर दिखाकर कहती हैं, what's cooking? What's cooking is malaise, Smriti Irani. What's cooking is outrage, Smriti Irani. What's cooking is the fact that you as the Minister for Women and Child Development should be making comments on these things, should be acting against these people. And instead you want the world to know what's cooking in your kitchen. We give a damn what's cooking in your kitchen. What's happening to girls all around is what we care about. मुझे ऐसा लगता है कि जब तक हम सवाल नहीं पूछेंगे और जब तक हम ये समझेंगे नहीं कि ये सत्ता का नशा है, सत्ता में बैठे हुए भाजपा के लोगों को, उनके मंत्रियों को, उनके सांसदों को, उनके लड़कों को जब तक यह लगता रहेगा कि उनको राजनीतिक संरक्षण मिलेगा, तब तक ये लगातार चीजें होती रहेंगी। तब तक 19 साल की जैसी अंकिता अपने आंखों में सपने लेकर तो जरूर निकलेगी घर से, लेकिन उसका शव वापस आएगा। और यह सच है। और इस सच को अगर झुठलाना है तो कलेक्टिवली खड़े होकर इस सरकार से सवाल पूछना पड़ेगा, इस सरकार को अपनी चुप्पी तोड़नी पड़ेगी, नरेंद्र मोदी को इस देश से माफी मांगनी पड़ेगी और स्मृति ईरानी को बाल और महिला विकास मंत्रालय से तुरंत बर्खास्त करना पड़ेगा।